अगर आप घर पे फेशल करते हैं तो फिर ये वीडियो आपके लिए बहुत जादा यूसफुल होने वाले इस वीडियो को पूरा देखिए आपको मैं रिव्यू और डेमो दोनों करके दिखाने वाली हूँ तो मेरे पास क्या-क्या फेशल किट है मैं आपको बता देती हूँ सबसे पहले तो ये है वाइटनिंग परल फेशल किट और इसकी पैकेजिन जो है बहुत अच्छी इस बार आईए और आपको इसमें कितने यूजिस है क्या है वो मैं आगे आपको डिटेल में बताऊंगी त अगर आपकी जो स्कीन डल है और ब्राइट नहीं दिखते आपकी स्कीन तो फिर आप डाइमंड या परल फेशल भी कर सकते है पाटी ग्लूद का अगर चाहिए तो ये वाले फेशल आपके लिए अच्छी होंगे और एवरिडे बेसिस में मतलब मन्थली बेसिस में अगर अगर आपको कहीं शादी वादी या फेस्टीव में कुछ ग्लो टाइप का चाहिए तो फिर आपको डाइमंड और परल फेशल कर सकते हैं तो इस वार जो मैंने क्या है ना फेशल वह है जेंटल फूट फेशल किट पहने क्या है क्योंकि मुझे जो क्लीन अप टाइप का आपको फाइफ स्टेप मिलेंगे तो प्री फेशल इसमें आपको मिल जाएगा प्रेप करने के लिए स्कीन को मतलब डी तैन थेरेपी इस वार दी गई है तो सबसे पहले आपको लगा के सब चीजे जो है आपकी डर्ट पॉल्यूटेंट स्कीन जो है ब्राइट लगेगी क्लीन करेंगे फिर आप फेशल किट वन से शुरू कर सकते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं क्लीन नरिष पॉलिश और प्रटेक्ट चारो चीजे हैं और सबसे पहले जो डी टेन थेरेपी आपको करना होगा फिर आप फेशल किट के तरफ जाएए तो किस तरह से आपको फॉलो कर सकते हैं अपने अच्छे स्किन के लिए और बहुत ही एफ़ोर्डबल रेंज में यह फेशेल कित हैं आप इसको तीन बार यूज कर सकते हैं तीन बार मतलब फेशेल कर सकते हैं थ्री मन्त आपका मतलब जाएगा अगर आप एक फेशेल खरीदेंगे तो और यह तो आप देख लीजी क्या क्या इसमें आपको मिलेगा तो यह है D10 थरेपि नंबर 1 क्लेंज 2 में आपको स्क्रबिंग और पेक प्लस उसके साथ है और इसमें आपको मसाज़िंग नंबर 3 में और 4 में आपको एपल पैक मिलेगा तो बिचली हम फटा फुर्टस शुरू करते इससे आपकी जुचिन की ड़ने से वह चली जाएगी के डिपली क्लीन करेगा और गुनारी उसके बाद करेंगे तो बहुत अछा काम करेंगा. फिर उसके बाद मैंने उसको वाश किया बहुत लंबा प्रोसेस इस फेशर में आपको लगने वाला है और काफी एफॉर्डबल है तो थ्री पत्तो आराम से आपका चला जाएगा तो आपका फर्स स्टेप में आपको फेश को क्लींज करना होगा क्लींज के इसमें लिखा गया है कि आपको दो से तीन निर तक अपने फेश पे मसाज करना है फिर आप इसको वाश भी कर सकते हैं या फिर आप इसको वाइप भी कर सकते हैं जैसी आपकी मर्जी और यह बहुत अच्छी तरीके से इसने clean किया सारी dirt impurities जो है वो अच्छे तरीके से निकल गई वैसे हमने d10 किया हुआ था तो बहुत अच्छा फर्क और उसके बाद स्क्रबिंग के सातना इन्होंने पैक भी दिया हुआ है तीन से चार मिनिट आपको स्क्रब करना है फिर आप इसको पंदरा मिनिट रखना है फिर आपको वाश करना है पार्टिकल्स जो है वो थोड़े बड़े हैं तो आपको बहुत ही slightly धीरे-धीरे अपने हातों से करना मसाजिंग मसाजिंग आपको अपवर डिरेक्शन पर करना है जिस तरह से मैं करना है देख सकते हैं पंदरा मिनिट आपको इस तरह से मसाज करना है सारे क्रीम जो है आपकी स्किन एड्जॉब कर लगी फिर आपकी स्किन ना सिल्की और स्मूध बिल्कुल लगेगी तो आपको मसाज करना है जब तक कि पूरी तरह से क्रीम को एवजोर्बना कर ले और थोड़ा सब पानी हाथ पे लगा सकते ज्यादा पानी आपको ने देना है मसाज के टाइम तो फिर यह अच्छा काम करें फिर आपको इसे वाश कर लेना है तो लास्ट में हमारा जो है वह एप अपल पैक को पूरे फेस और नेक पे लगाना है 15 मिनिट आपको रखना है जब यह ड्राइ हो जाएगा तो ही आपको वाश करना है आप चाहे तो नाइट टाइम में भी से कर सकते हैं बहुत अच्छा काम करेगा मैंने इसे डे टाइम में किया था तो फिर मुझे बाद में मौस्टराइजर लगाना पड़ा इसके साथ कोई आपको मौस्टराइज नहीं देगा तो आपको अपना जो मौस्टराइजर सूट करता है आप लगा सकते हैं तो मैंने यहां पे देख सकते वाश कर ला है अभी गलो नहीं आएगा दो से तीन दीन के बाद आपकी स्किन ब आपको इतना सब कुछ करने के जरूरत नहीं होगी उसके बाद संस्क्रीन मैंने लगा है क्योंकि किचन में भी काम होता है तो इसलिए और VLCC का संस्क्रीन लगा है आप देख सकते हैं अब मैंने जो कर लिया है पंदरा दिन के बाद तीन से चार दिन के बाद जो है ग्लो आ जाएगी क्लीन लगेगी वीडियो अच्छी लगते है तो लाइक शेयर जरूर करें मिलती हूँ आपको नेक्स वीडियो में